आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ओके, अ, चलो बात करेंगे हम फिर से वाटर क्राइसिस की। वाटर क्राइसिस की हम कई बार बात कर चुके हैं, लेकिन भारत की इकोनॉमी वाकई में खतरे में है। मैं बार बार इसको बताता रहता हूँ ताकि आपको जानकारी रहे कि चल क्या रहा है। NCERT का कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है, NCERT History का नया बैच, तो मैं ही पूरी NCERT History अपडेट कर रहा हूँ। ओल्ड ऑलरेडी अपडेटेड है और अब न्यू अपडेट कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़ की हम बात करेंगे और बहुत सारी चीज़ों की बात करेंगे, क्योंकि एक इंटरव्यू दिया है जॉक जॉहन रॉकस्ट्रॉम में, जो कि डायरेक्टर है Potsdam Institute of Climate Impact Research and co-chair. तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक ऐसी चीज़ें कुछ बताई हैं जो थोड़ी सी चौंकाने वाली हैं, डेंजरस है। जीएस पेपर थ्री के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो ह्यूमन एक्टिविटीज़, हम देखिए, ये हम सबको पता है कि हम जंगल बर्बाद करते जा रहे हैं। मेन सोर्स है रेनफॉल, पानी का मेन सोर्स रेनफॉल ही तो है, और हर कोई प्रेसिपिटेशन पे डिपेंडेंट है, लेकिन प्रेसिपिटेशन पूरी दुनिया का खत्म होता जा रहा है, जिसकी वजह से Economic, हेल्थ और सोशल स्टेबिलिटी को खतरा है। भारत की अगर बात करें तो 2040 तक भारत में ड्रिंकिंग वाटर रहेगा नहीं, ये नीति आयोग और बाकी रिपोर्ट्स में समझा, मतलब माना गया है। 2030 में भारत में वाटर की जो डिमांड है वो दुगनी होने वाली है और आधे से ज़्यादा जो भारत है वो प्यासा होगा। सबसे ज़्यादा भारत में अंडरग्राउंड वाटर को यूज़ किया जाता है। भारत एक्सट्रैक्शन में नंबर दो पे है अंडरग्राउंड वाटर। सबसे ज़्यादा हम ज़मीन के अंदर से पानी निकाल रहे हैं, वो भी बारिश से ही होकर नीचे जाता है, ठीक है। अस्सी परसेंट इरिगेशन के लिए जाता है और आठ परसेंट, बारह परसेंट इंडस्ट्री के लिए यूज होता है और आठ परसेंट जो है वो हम ड्रिंकिंग के लिए यूज करते हैं। भारत की पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है, अभी इक्कीस सौ तक तो एक सौ साठ करोड़ तक जाएगी, उसके बाद फिर नहीं इक्कीस सौ के, अ, टू वन जीरो जीरो तक, ठीक है, हमारी पॉपुलेशन सौ करोड़ के करीब आएगी, लेकिन अभी दो हज़ार साठ तक वो जाएगी एक साठ, एक सौ साठ करोड़ तक, मतलब हमारी पॉपुलेशन अभी बढ़ रही है और वो बढ़ती ही रहेगी, ठीक है। एक सौ साठ करोड़ तक पीक पॉइंट आएगा, फिर उसके बाद वो नीचे जाएगी, यानी कि अभी रिसोर्सेज की कमी होने वाली है, ठीक है। और टाइमलाइन अगर आप देखो तो दिक्कतें आगे हमारा वेट कर रही हैं। तो साइंटिस्ट, इकोनॉमिक्स सबने फ्राइडे को यही बोला है कि ये बड़ा डेंजरस हो जाएगा अगर हमने अभी इसको नीड, इसको केटर नहीं किया। आजकल पूरी, आपको क्या लगता है पूरी दुनिया के जो युद्ध हैं ये पानी पे चल रहे हैं। भारत पाकिस्तान का युद्ध पानी को लेके हो रहा है, चाइना का पाकि-, चाइना, चाइना भी अपने पानी को कंट्रोल कर रहा है और पानी की क्राइसिस चाइना में भी है, चाइना की भी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे भी ये दिक्कत बहुत ज़्यादा है। इसराइल, जॉर्डन और जो मिडिल ईस्ट है वो पानी को लेके, क्योंकि वो ऑलरेडी बंजर इलाका है तो मुश्किल बहुत ज़्यादा, पानी वहाँ पे वैसे ही वहाँ पे पेट्रोल सस्ता मिलेगा, पानी महंगा मिलता है, ये हिसाब किताब है। अभी अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने यही बोला है इंटरव्यू में कि इस समय what we are finding is climate change and land use change is shifting, बुरी तरीके से शिफ्ट हो रहा है। आप अपने इर्द गिर्द देख सकते हो कि मौसम कितनी जल्दी बदलते जा रहे हैं। नए टूल्स डेफिनेटली आ गए हैं ताकि हम, अ, जो फ्लो ऑफ वाटर्स को क्वांटिफाई कर सकें।
वेपर, क्योंकि प्रेसिपिटेशन वाटर साइकिल यही है, ठीक है, भाप बन के उड़ेगा पानी, वेपर, बादल बनेंगे, बादल इंपॉर्टेंट है, बादल बरस जाएँगे, तो ये साइकिल, ये चक्री जो है वो चलती रहती है। लेकिन अगर इसमें जंगल काटे जाएँगे, जैसे अमेजॉन, भैया जेयर बोल्सोनारो ने तो ये ठान लिया है कि हमको जंगलों को बर्बाद करना है, तो अगर जंगल काटे जाएँगे तो फिर कैसे काम होगा? और सच्चाई यही है कि कहीं ना कहीं जैसे रेन फॉरेस्ट देखते हैं ना, एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, मतलब यहाँ पे पत्तियाँ सालों साल रहती हैं, घने जंगल, इतने घने जंगल अमेजॉन के रहते हैं कि जो सूरज की रोशनी है ना वो तक जमीन पे नहीं। अब ये रेन फॉरेस्ट हैं क्योंकि यही पेड़ों की वजह से ही तो बारिश हो रही है, लेकिन अगर आप पेड़ को ही काट दोगे तो फिर गए हम काम से। क्यों? अब वेपर जो है कजाकिस्तान या बाकी सेंट्रल एशिया, यहाँ से भी जो है वो ऊपर जाते हैं, और सेंट्रल एशिया में ऊपर जाते हैं तो चाइना की वाटर प्रॉब्लम को भी ये केटर करते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे वही कि एक्सट्रीम इवेंट्स होते जा रहे हैं वैसे वैसे ये सब घटता जा रहा है। और उसके बाद ये जो इरोडिंग वाटर सिक्योरिटी है, ये हर चीज इस पे रिस्क पे है, फूड सप्लाई से लेके हाइड्रो पावर से लेके एवरीथिंग, ठीक है। भारत की भी जो डिमांड है वो 40% तक ऊपर जाने वाली है। भारत की इंडस्ट्रीज जो हैं वो पानी पे चल रही हैं। भारत एग्रीकल्चर तो पूरा ही पानी पे चलता है। अगर देखिए आप देखते हैं ना कि मानसून खराब हो गया तो फसल बर्बाद हो जाएगी, मानसून ज्यादा हो गया तो फसल बर्बाद हो जाएगी। तो भारत का प्राइमरी सेक्टर ही है एग्रीकल्चर, और भारत ही पूरा एग्रीकल्चर से चल रहा है, यानी कि पानी से चल रहा है। और भारत एक ब्लेस्ड नेशन भी है क्योंकि भारत में, भारत को नदियों का गिफ्ट मिला है, ठीक है, और वो हमारे लिए भगवान है, देवी है नदियाँ जो हैं। तो भारत को इस गिफ्ट को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करने, लेकिन भारत पॉल्यूट करता जा रहा है अपनी नदियों को। नमामि गंगे हमने भले ही ये प्रोग्राम चलाया, लेकिन ये बहुत ज्यादा भी सक्सेसफुल नहीं है। बट ये बात सही है कि एक प्रोग्राम है और हम ये देख रहे हैं कि जो घाट्स हैं उनको क्लीन किया जा रहा है, गंगा को भी क्लीन रखने की कोशिश की जा रही है, लेकिन फिर भी दोस्तों इतना ज्यादा काम नहीं आ रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि देखिए, जब तक आप लोगों को बताओगे नहीं, जब तक आप लोगों के घर में नहीं घुसोगे और उनको बोलोगे नहीं कि ये प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट है, ये दिक्कत है, तब तक कुछ नहीं होगा। यहाँ पे बड़े-बड़े लीडर्स को मैं कई बार कहता हूँ सामने आना चाहिए, लगातार कैंपेन चलाए सरकार पानी को बचाने के लिए, तब जाके कुछ होगा, ठीक है। तो अभी सीवियर वाटर क्राइसिस जैसे हॉर्न ऑफ अफ्रीका, इथियोपिया हो गया, सोमालिया हो गया, हो गया, वहाँ पे हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। बाकी पॉलिटिकल, भाई पानी नहीं देगा तो पानी से ही सब कुछ आता है, समझ लो। आपकी पॉलिटिक्स, आपका समाज, आपकी economy, everything is related with water. खुद ही देखो जब पानी नहीं आता है घर में तो कैसी हाहाकार मचती है। अभी गर्मी आ रही है, तैयार हो जाओ, और बारिश नहीं होगी तो पानी भी नहीं होगा। ग्लोबल कमीशन रिपोर्ट्स, इस समय अभी यूएन वाटर कॉन्फ्रेंस अगले हफ्ते होने वाली है और अभी ग्लोबल कमीशन रिपोर्ट आ गई। तो 50 साल में पहली बार कि आखिरकार ये जो ग्लोबल वाटर सिक्योरिटी है इसको हम ठीक कैसे करें और ये कितनी बड़ी है।
2.3 बिलियन, लगभग 250 करोड़ लोग, यानी कि हर तीसरा इंसान जो है इस समय वाटर स्ट्रेस्ड कंट्री में रह रहा है। समझ रहे हो, हर तीसरा इंसान। और अगर आपके घर में पानी आ रहा है तो आप दुनिया का सबसे अपने आप को लकी इंसान मानो। 3.2 बिलियन यानी कि लगभग 320 करोड़ के करीब लोग जो है वो एग्रीकल्चरल एरिया में रह रहे हैं। अब इनमें वेरी हाई वाटर सिक्योरिटी है, स्केर्सिटी है। इसका मतलब ये है कि जो, जो जिनकी जीवन ही खेत पे डिपेंडेंट है, जो फसल उगा के ही अपने देश को चला रहे हैं, वहाँ पे ही पानी नहीं है या फिर शॉर्टेज है। ये F A O, UN food and agriculture organisation ने 2020 की रिपोर्ट में बताया था। अभी यूएन की मीटिंग होने वाली है। वर्ल्ड Economic फोरम ने बोला है कि जो यूएन समिट है वो एक पेरिस मूवमेंट होगा। ये पेरिस मूवमेंट जैसे क्लाइमेट चेंज में हमने बोला था डेढ़ डिग्री सेल्सियस, पूरी दुनिया जैसे ही ये 2015 के बाद ये कंसेप्ट आया तो पूरी दुनिया लग गई कि अब हमको पोल्यूशन कम करना है। भारत ने भी 2070 तक कार्बन जीरो होने की बात कही, ठीक है। पाँच भारत ने वादे किए थे, अभी मैंने कार्बन सिंक पे एक लेक्चर भी लिया था, ठीक है। तो ये पानी के लिए सबसे पहले होना चाहिए। हम भले ही एयर पोल्यूशन की बात करें, लेकिन इस समय सबसे इंपॉर्टेंट वाटर पोल्यूशन है और ये सरकारें जितनी जल्दी समझ जाएँगी उतना अच्छा है, और इसमें पढ़े लिखे लोगों को आना पड़ेगा। तो 2015 में जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, इस समय पानी के लिए भी इस तरीके का पेरिस मूवमेंट हमको चाहिए। तो एनर्जी सब हर चीज के लिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, फ्रेश वाटर जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखिए भारत की अगर बात करते हैं तो भारत में भारत टोटल 17% दुनिया का वाटर लेता है, लेकिन खाली चार परसेंट, फोर परसेंट ड्रिंकिंग वाटर या फ्रेश वाटर भारत के लिए अवेलेबल है, यानी कि बहुत ज्यादा गैप हमको दिखाई देता है। ओके, ये चीज है। अब अगर हम बात करते हैं जैसे ग्रोइंग वाटर स्केर्सिटी हर तरीके का रिस्क हमारे साथ लेके आता है, जिसमें हमको बहुत जरूरी है कि क्यों ये प्रॉब्लम आ रही है और उसका सोल्यूशन क्या है। अब इसमें साइंटिस्ट या थिंक टैंक्स जो हैं या जो एक्सपर्ट्स हैं वो बड़े बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। अब देखो अगर हम फ्रेश वाटर की बात करें, पूरी दुनिया में बात करें तो लोकल या फिर रीजनल इशू बन के रह जाता है, बट यही लोकल और रीजनल इशू बाद में, क्योंकि देखिए एक देश जो होता है, देश है, फिर राज्य है, फिर शहर है, फिर एरियाज हैं, छोटे-छोटे ब्लॉक्स हैं, लोकल ब्लॉक्स हैं, रीजनल ब्लॉक्स हैं। तो यहाँ पे अगर पानी का इशू है कहीं पर्टिकुलर ब्लॉक में, तो वो तो एक देश की ही प्रॉब्लम हो जाएगी आगे ना जाके जाके, क्योंकि वही ब्लॉक्स तो, वही छोटे-छोटे एरियाज तो, अ, पूरा जो है वो भारत या फिर पूरी दुनिया बना रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज है। आगे देखते हैं। अब देखिए अभी प्रॉब्लम ये है कि मुश्किल है, it is not enough to store water and allocate water to different users, now we also need to secure the rainfall. अभी तक ये था कि हम वाटर को बचा लेते थे, एक्विफर्स है, अभी अगर हम बात करें भारत में भी काफ़ी एक्विफर्स खतरे में है, भारत भी पानी के लिए काफ़ी काम कर रहा है, लेकिन अभी हमको रेनफॉल को भी, क्योंकि ये हर साल आती है, और रेनफॉल को स्टोर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब रेनफॉल मैनेजमेंट हमको इतना खास देखने को मिलता नहीं है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग में हमको कोई हर जगह देखने को नहीं मिलता, कुछ गांव में देखने को मिल गई, कुछ शहरों में देखने को मिल गई, लेकिन पैन इंडिया में इसको हम नहीं देख रहे हैं, ठीक है। भारत इसलिए ज़्यादा खतरे में क्योंकि भारत की पॉपुलेशन ज़्यादा है, प्रॉब्लम ये है। और भारत जैसे अभी बैंगलोर है, चेन्नई में अभी पानी नहीं बचा, शिमला में पानी नहीं बचा, ये सब बैंगलोर, ये सब वो शहर है जो मेट्रो सिटीज हैं। भले ही आपको चमकती धमकती लाइट्स दिखे और सिटी लाइट्स आपकी, आपको एकदम दीवाना कर दे शहर का, लेकिन सच्चाई यही है कि पानी बड़ा मुश्किल है। तो सेव वाटर ड्रिंक बियर <laughs> कहता है अक्षय कुमार, लेकिन ऐसा करना नहीं भैया। तो choices around bolstering water security are not always easy. A desire to capture and store more water to withstand longer droughts, manage extreme rainfall when it comes to and generate clean hydropowers, leading the surge in dam building around the world. वही चीज है कि अब इसमें एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही है कि डैम बनाओ, डैम बनाओ, पूरी दुनिया में डैम बनने, पानी की ही वजह से जैसे चाइना डैम बना रहा है, पाकिस्तान डैम बना रहा है, भारत डैम बना रहा है, तो वो बॉर्डर एरियाज पे डैम बना रहा है। इंडस भारत से होते हुए जाती है पाकिस्तान में, अब पा-, अगर भारत वहां पे डैम बनाएगा तो पाकिस्तान को आपत्ति है, पानी के लिए आपत्ति होगी तो दोनों में युद्ध होगा। तो वही मैं बता रहा हूं कि इसी वजह से ही पूरी दुनिया में वाटर वॉर्स हो, इनको वाटर वॉर्स ही नाम दिया गया है। नेशनल ज्योग्राफी की एक बहुत ही जबरदस्त डॉक्यूमेंट्री है, आप इसको जरूर देखिएगा। रेनफॉल को भी स्टोर करना एक प्रॉपर सोल्यूशन नहीं है, ठीक है, तो ये चीज है। So it's not always easy. अब नए अगर डैम्स आप बना रहे हैं तो कई बार इसमें फॉरेस्ट, बाकी नेचर फार्मलैंड भी चला जाता है। डैम एक ऑप्शन है कि आप वाटर को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है, डैम वाटर स्टोरेज के भी काम आता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप डैम बना रहे हैं तो पूरा आपने जंगल उजाड़ दिया, या जंगलों के बीच में डैम बना रहे हैं आप, फार्मलैंड्स उजाड़ दिए, लोगों को विस्थापित। अभी भी नर्मदा बचाओ आंदोलन चल ही रहा है पिछले 30 सालों से। अभी भी, भी जो विस्थापन का इशू है वो कहां पे, सेव साइलेंट वैली में भी अभी प्रॉब्लम तो हो ही रही है ना अगर आप देखो तो, ठीक है, तो ये चीज है। तो अब जो वाटर स्टोरेज है रिवर डैम्स में, उसमें और ज्यादा प्रॉब्लम, क्योंकि जब वो नीचे जाएगा तो बाढ़ आ जाएगी। डैम्स एक सोल्यूशन है, बट इसमें भी दिक्कतें हैं। लेकिन हालांकि डैम जो है अगर उसको प्रॉपर रेगुलेट किया जाए या सरकार भी उसको देखे तो भी वो ठीक से हो सकता है। जो विस्थापित हुए हैं अगर उनको, अ, जो कॉम्पनसेशन है वो ठीक मिले तो भी बढ़िया है। Six of the world nearly 600 ground aquifers shared across international borders have a formal cooperative agreement. अब अभी देखिए इसमें सबसे बड़ा जो यूज होगा ना, सबसे बड़ा सोल्यूशन क्या होगा मैं आपको बताता हूं। द मोस्ट इंपॉर्टेंट सोल्यूशन, और जो यहाँ पे रॉक स्टॉर्म भी कह रहे हैं, water is being shared across the boundary through more than river aquifers and flows of vapour, with agriculture responsible for more than 70% of the fresh water use each year. Trade in food is also trade in water. तो सबसे जरूरी, अब जैसे यो, खैर अभी इसको मैं समझाऊंगा क्या है, सबसे जरूरी होगा कि पूरी दुनिया को साथ में आना पड़ेगा और अपने बॉर्डर इश्यूज को निपटाना पड़ेगा। जैसे पाकिस्तान, भारत, चाइना, इन सबको अपनी दुश्मनी साइड में रख के, जहां पे कई जगह बहुत ज्यादा पानी होता है, उनके लिए सरप्लस होता है, तो वो आप दे दो, उनको दे दो जिनको इसकी जरूरत है। अगर पूरी दुनिया एक टीम बन के काम करेगी तो खेल खत्म, लेकिन अगर पूरी दुनिया ही आपस में लड़ती रहेगी तो ये प्रॉब्लम और ज्यादा बड़ी होती जाएगी।
फिर इंटरनेशनल लॉज बहुत ही स्ट्रिक्ट होने चाहिए और लोकल लॉज भी बहुत स्ट्रिक्ट होने चाहिए। पानी आप किसी भी कीमत पे वेस्ट नहीं करेंगे। दूसरा, तीसरा, आप सरकार को यहां पे सुनिश्चित करना पड़ेगा कि पनिशमेंट तगड़ी हो इसमें, ठीक है, यस, लोगों को बताना पड़ेगा। चौथा, अवेयरनेस प्रोग्राम चलाइए, तगड़े लेवल पे चलाइए, घर घर में ये बात पहुंचा, पहुंचा दीजिए कि पानी वेस्ट नहीं होगा और पानी के तरीके क्या हैं। पांचवा, आपको स्ट्रक्चरिंग करनी पड़ेगी। जैसे हम ये प्रमोट कर सकते हैं कि जो अब नए मकान बन रहे हैं उसको ऐसे बनाएं कि पानी स्टोर होता रहे, ठीक है। जैसे नॉर्थ ईस्ट में कुछ ऐसे शहर हैं, कुछ ऐसी गांव हैं जहां पे रूफ ऐसे हर टाइप के, वो स्लांटिंग टाइप की बनाई गई, तो पानी जो है वो वहां पे गिरता है और वो पानी जैसे रूफ है ना, वो एक, एक पाइप दिया गया है, ठीक है, तो ऐसे पानी जाता है ना, पाइप में जाता है और वो फिर फाइनली एक बहुत बड़े पॉन्ड में चला जाता है, यानी कि पानी इस तरीके के इकट्ठा होता रहता है। तो ये हम काम कर सकते हैं, ये बहुत ज्यादा, अ, जरूरी रहेगा, ये चीज है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और क्या है। Improving water security is likely to require shift to more precise and sparing irrigation system, crop that require less water farming method that stand up to drop and growing fever thirsty crops in water short places, the Global Commission said. In urban areas, meanwhile, the changes such as boosting fresh water store, uh, recycling more waste water and using less water in manufacturing will be key. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि अभी जैसे मैन्युफैक्चरिंग में अगर आप थोड़ा सा कम पानी यूज करेंगे, होता क्या है कि जैसे इंडस्ट्रियल यूज में पानी बहुत ज़्यादा, पानी बहुत लगता है। अब इंडस्ट्री क्या करती है ना कि उनके लिए कैपिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पहली बात तो आप अकाउंटेबल हो, ठीक है। जैसे कार्बन में होता है ना कि अगर आप कार्बन, अ, फैला रहे हो ज़्यादा तो आप ही उसकी भरपाई करोगे, तो ऐसे ही पानी में भी होना चाहिए कि अगर आप पॉल्यूशन फैला रहे हो तो ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि इंडस्ट्री से जो पूरा का पूरा वेस्ट है वो पानी में जाता है, तो ये सबसे ज़्यादा पानी यूज भी करते हैं। देखिए आप बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री जो है वो हमेशा वाटर रिसोर्सेज के पास में ही रहेगी, लेकिन बहुत सारी डेवलपिंग कंट्रीज में रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। अब क-, लेकिन रिफॉर्म्स तो लाएं, बट ये डेट ट्रैप, पैसा बहुत ज़्यादा लगेगा, बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा। अब ज़रूरी है कि इनको कैश दिया जाए। तो अभी जैसे यूनाइटेड नेशन की अगली मीटिंग होने वाली है, समिट होने वाली है, तो उसमें बात हो सकती है, ठीक है। वाटर पार्टनरशिप, जैसा कि हमने बताया कि देशों को साथ में आना पड़ेगा। अब जैसे भारत में ही वाटर, कई बार वाटर, जैसे यमुना के लिए अभी पंजाब, हरियाणा, दिल्ली लड़ रहे हैं आपस में, तो इन सबको भूल के ये देखना पड़ेगा कि पानी, पंछी, नदियां, पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके। तो ये इस मॉडल पे काम करना पड़ेगा, वरना तो दिक्कत होगी, ठीक है। तो, अ, ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा किस तरीके से हमारी इकोनॉमी पे बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है। इनफैक्ट पूरी दुनिया की इकोनॉमी पे बहुत बड़ा खतरा, खतरा मंडरा रहा है। हमारे कोर्स को आप जरूर अवेल करें। Thank you so much.